तो देखिए मैंने यहाँ पर अठारह Fande लिए हैं, सोलह Fande इसके आठ के मल्टीपल से लिए हैं, यानी कि आठ आठ Fande दो बार लिए हैं तो सोलह Fande हो गए, प्लस दो Fande एक्स्ट्रा लिए हैं एस स्टिच के लिए अठारह Fande, और नीचे से बेस देने के लिए एक रॉ उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो आपने जब भी अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को डालना है तो आप आठ आठ के मल्टीपल से Fande लेंगे, प्लस दो Fande एक्स्ट्रा रखेंगे तो आपका ये डिज़ाइन अच्छे से सेट हो जाएगा। तो चलिए बनाते हैं। ये पहली रॉ है और रॉन्ग साइड है, ये हमारा पैटर्न रॉन्ग साइड से स्टार्ट होता है। ये देखिए एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन Fande सीधे बुनेंगे, एक दो तीन, धागा आगे दो Fande स्लिप करेंगे, एक दो, धागा पीछे तीन Fande सीधे, एक दो तीन। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने तीन Fande सीधे बुने, दो Fande स्लिप किए, तीन Fande सीधे। ये आठ फंदों का पैटर्न है, दो चार छः आठ। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करते जाएंगे। तो एक बार फिर से देखिए, तीन Fande सीधे, एक दो तीन, धागा आगे दो Fande स्लिप करेंगे, एक दो, धागा पीछे तीन Fande सीधे, एक दो तीन। यहाँ से यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में एस स्टिच बचेगा, उल्टा बना लेंगे। तो देखिए दूसरी रॉ है और सीधी साइड है, एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो Fande सीधे, एक दो, दो Fande लेफ्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे। पहले फ्रंट लूप से दूसरा फंदा सीधा बुनेंगे, फिर फ्रंट लूप से ही पहला फंदा सीधा बुनेंगे। दो Fande राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे। तो आप इसे ऐसे उतार कर भी ट्विस्ट कर सकती हैं, पीछे का फंदा आगे, आगे वाला फंदा पीछे, दोनों Fande सीधे, दो Fande सीधे, एक दो। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो Fande सीधे बुने, दो Fande लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट के सीधे बुने, दो Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट के सीधे बुने, दो Fande सीधे। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। तो देखिए दो Fande सीधे, एक दो, दो Fande लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, twist to right, front loop से दूसरा फंदा सीधा बुनेंगे, फ्रंट लूप से ही फिर पहला फंदा सीधा बुनेंगे, दो Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, twist to left, back loop से पहले दूसरा फंदा सीधा बुनेंगे, फ्रंट लूप से पहला फंदा सीधा, दो फंदे सीधे, एक दो, ए स्टिच सीधा बना लेंगे। दूसरी रो कंप्लीट हो गई है। तीसरी रो रॉन्ग साइड, उल्टी साइड, ए स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा, सॉरी दो फंदे सीधे, एक दो, धागा आगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक दो, धागा आगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे सीधे बुने, एक स्लिप किया, दो फंदे सीधे, एक स्लिप किया, दो फंदे सीधे। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो जो फंदा हमने यहाँ पर सीधा फंदा ट्विस्ट किया था दोनों तरफ को, उसको हम रॉन्ग साइड में हर बार स्लिप करके लेंगे। तो फिर से दो फंदे सीधे, एक दो, धागा आगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक दो, धागा आगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, ए स्टिच उल्टा बना लेंगे। अब देखिए ये हमारी चौथी रो है, सीधी साइड है। ए स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, फ्रंट लूप से पहले दूसरा फंदा सीधा बुनेंगे, फ्रंट लूप से ही पहला फंदा सीधा बनाएंगे, सेंटर में दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से पहले दूसरा फंदा सीधा, फ्रंट लूप से पहला फंदा सीधा, एक फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा सीधा बुना, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इसके सीधे बुने, सेंटर के दो फंदे सीधे, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके सीधे बुने, एक फंदा सीधा। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो देखिए एक फंदा सीधा, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, फ्रंट लूप से दूसरा फंदा सीधा, फ्रंट लूप से ही पहला फंदा सीधा, सेंटर के दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, twist to left, back loop से पहले दूसरा फंदा सीधा, फ्रंट लूप से पहला फंदा सीधा, एक फंदा सीधा, ए स्टिच सीधा बना लेंगे। तो देखिए fifth row come fourth row complete हो गई है। Fifth row wrong side, A stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन, चार, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा सीधा बुना, एक स्लिप किया, चार फंदे सीधे, एक स्लिप किया, एक फंदा सीधा। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा स्लिप करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा। स्टिच उल्टा बना लेंगे। छठी रो है सीधी साइड। एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो Fande लेफ्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, फ्रंट लूप से पहले दूसरा फंदा सीधा बुनेंगे, फ्रंट लूप से ही फिर पहला फंदा सीधा, सेंटर के चार Fande सीधे, एक, दो, तीन, चार, दो Fande राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से पहले दूसरा फंदा सीधा, फ्रंट लूप से पहला फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ पर हमने दो Fande लेफ्ट टू राइट इसके सीधे बुने, चार Fande सीधे, दो Fande राइट टू लेफ्ट इसके सीधे बुने। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे तो देखिए दो Fande लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, फ्रंट लूप से पहले दूसरा फंदा सीधा, फ्रंट लूप से ही पहला फंदा सीधा, चार Fande सीधे, एक, दो, तीन, चार। अब दो Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से पहले दूसरा फंदा सीधा, फिर फ्रंट लूप से पहला फंदा सीधा, एज स्टिच सीधा बुनेंगे। तो देखिए छठी रो कंप्लीट हो गई है और हमारा हाफ पैटर्न कंप्लीट हो गया है। यही छः रो ऊपर रिपीट करेंगे, लेकिन इस पैटर्न को शफल करेंगे। तो पहले हमने इस पैटर्न को इस साइड को इस तरफ को बुना और इसको इस तरफ को बुना। अब इसको दोनों को हमने बाहर की तरफ को बुना था, अब इसको ऐसे अंदर की तरफ को बुनेंगे। तो देखिए ये हमारी सातवीं रो है और रॉन्ग साइड है। एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, छः Fande सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा स्लिप किया, छः Fande सीधे, एक स्लिप किया, फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे, छः Fande सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, एक फंदा स्लिप करेंगे, एज स्टिच उल्टा बना लेंगे। आठवीं रो और सीधी साइड एज स्टिच स्लिप करेंगे। रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो Fande राइट टू लेफ्ट इस तरफ को, पहले हमने इस तरफ को किया था इसको ट्विस्ट, अब अंदर की तरफ को करेंगे। तो पहले बैक लूप से एक फंदा आगे लाएंगे, पहला फंदा पीछे लेकर जाएंगे और दोनों Fande सीधे, एक दो, सेंटर के चार Fande सीधे, एक दो तीन चार। दो Fande पहले हमने इस तरफ को ट्विस्ट किए थे, अब इस तरफ को करेंगे, यानी कि लेफ्ट टू राइट करेंगे। पीछे का फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला फंदा पीछे लाएंगे और दोनों Fande सीधा बुनेंगे, एक दो। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो Fande राइट टू लेफ्ट इसके सीधे बुने, चार Fande सीधे, दो Fande लेफ्ट टू राइट इसके सीधे बुने। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, दो Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से एक फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला फंदा पीछे लेकर जाएंगे, दोनों Fande सीधे, एक दो, चार Fande सीधे, एक दो तीन चार। अब दो Fande इस तरफ को करेंगे और सीधा बुनेंगे, एक दो, एज स्टिच सीधा। आठवीं रो कंप्लीट हो गई है, नौवीं रो है रॉन्ग साइड है, एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा स्लिप करेंगे, चार Fande सीधे, एक दो तीन चार, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा सीधा बुना, एक स्लिप किया, चार Fande सीधे, एक स्लिप किया, एक फंदा सीधा। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो देखिए एक फंदा सीधा, एक स्लिप करेंगे, चार Fande सीधे, एक दो तीन चार, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, एज स्टिच उल्टा। दसवीं रो सीधी साइड, एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा, दो Fande राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे का फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला फंदा पीछे लेकर जाएंगे, दोनों Fande सीधे, एक दो, सेंटर के दो Fande सीधे, एक दो, दो Fande लेफ्ट टू राइट इस तरफ को करेंगे ट्विस्ट, पीछे का फंदा फ्रंट लूप से आगे लाएंगे, आगे वाला बैक लूप से पीछे लेकर जाएंगे, दोनों Fande सीधे, एक दो, एक फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा सीधा बुना, दो Fande राइट टू लेफ्ट इसके सीधे बुने, सेंटर के दो Fande सीधे, दो Fande लेफ्ट टू राइट इसके सीधे बुने, एक फंदा सीधा। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो देखिए एक फंदा सीधा, दो Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट टू लेफ्ट, दोनों Fande सीधे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट टू राइट, दोनों फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा सीधा, ए स्टिच सीधा बुनेंगे। तो देखिए दसवीं रो कंप्लीट हो गई है, ग्यारहवीं रो है और रॉन्ग साइड है, ए स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे सीधे बुने, एक स्लिप किया, दो फंदे सीधे, एक स्लिप किया, दो फंदे सीधे। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो देखिए दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, ए स्टिच उल्टा। बारहवीं रो और सीधी साइड एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे का एक फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला पीछे लेकर जाएंगे, दोनों फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे का फंदा आगे, आगे वाला फंदा पीछे, दोनों फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे सीधे बुने, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके और सीधे बुने, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इसके सीधे बुने, दो फंदे सीधे। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो देखिए दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट टू लेफ्ट और दोनों फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे और सीधा बुनेंगे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, ए स्टिच सीधा। तो देखिए बारह रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट रो यानी कि रॉन्ग साइड से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार-बार इसकी बारह रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर ये देखिए इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के sweater में, gents half sweater, full sweater में, कैप में, मफलर में डाल सकती हैं। तो देखिए आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से इस तरह से दिखता है। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक करना, share करना और सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं ऐसे ही और नए-नए पैटर्न लेकर, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।